हेलो एवरीबन दिस इस करमवीर मान एजनल्स कोच इस वीडियो दे विच राजे जो मैं थोड़ी टॉपिक लेके आएंगा अज एक न्यू टॉपिक है पार्ट टू दे उपर पिछले वीडियो देख चुक हैं मैं अच्छे के पार्ट टू केड़ा होंगा क्यूं काड़ अज मैं उदे उपर एक टॉपिक लेके आया राजे एक न्यूव कंसेप्ट लेके आया कि किस तरह अपां टास्क पार्ट टू आस पीकिंग उन्हों स्टा बढ़ थोड़ी बहुत ज्यादा हैलफुल रहूँ कि तुसी प्रॉपरली अब्जर्व करना वीडियो नों सारी वीडियो प्यांना देखना जस्ट एक एन एक्जांपल बच्छे आपनों अग्जाम दे पेच क्यूं काड़ आ रहा कि डिस्क्राइब अबोग डैट यू रिसेंटली डेट एक बुक बारे डिस्क्राइब करो एक बुक बारे दसो जेडि तुसी रिसेंटली थोड़ा टाइम पहले ही पढ़ी हा उन्हें इन्हों अपास स्टार्ट किस तरह करांगे बहुत सारे बच़े बहुत सारे इंसीटूर से बिच्छे नों दस्यांदा के दुसी स्टार्ट कर लो I am going to talk about a book I am I would like to talk about a book यह चीजहां बच्ची जिडियां सिंपल आगी है इंदन आपने बैंड स्कोर 55.56 तक वेरी कर दे नहीं बट एस वीडियो देविच मैं तुने के concept दे रहा हैं जिदन आपने बैंड स्कोर बूस्ट अप होंगे किस तरह स्टार्ट करना पता जिड़ा पार्ट तू आपना एक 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 जांपल लेती है बच्चे कि टॉक अबाउट बूक डैट यू रिसेंट्ली रेट एक बूक को बारे दसो जड़ी तुसी रिसेंट्ली पढ़ी होई है कि पढ़ी है कि फुरा टाइम पहला पढ़ी है पुने देवेच्च की करना रहे अपा वर्ड कॉपी नि करने हैंगे क्यों कर देवेच्छ ना इंट्यू पर पेराफ्रेज नी किता अपनी वोकैबलरी यह नी किती जस्ट आप अनू कॉपी करने हैंगे कॉपी नी करना ओदेवेच्च अपनी खुड़ी की नौलेज आड़ करो बुक दा सनननियम यूज कर लो राइट रीसेंटली दा सनननियम अपा यूज कर सागेंगे मोस्त इंपोर्टन तिंग राजे में का आउटलाइन आउटलाइन रेडी करो लाइक अपना क्यू काड़ा तॉक अबाउट अबुक अपकी क्या सब्सक्राइब के बुक्स अरदा इंपोर्टन सोर्स पर गेटिंग नॉलेज वी रीड बुक्स पर इंटर्टेंबेंट सब्सक्राइब कर दो कि I have many books I like to read books because books are a source of information and entertainment for us there are lot of books available there are fiction books non-fiction books books अपना रिपीट हो रहा है सब्सक्राइब कर रहा है बच्चा रीफ्रेज कर रहा है बच्चाओं अपने आप तो कुछ एड कर रहा हम सुर्देवेट तो आपके में की क्या सकते हैं I would like to talk about a novel that I read two weeks ago जित्थे आपके ना सीगा I like to talk about a book that I read recently आप उते केडी लाइनी यूज कर सकते हैं I am going to talk about a book that I read two weeks ago एह अपना first way second way किया बच्चे I would like to talk about या I am going to talk about a fascinating novel that I read not so long ago जिदी मैं ज्यादा लंबा समा पहला नहीं पड़ी है भी क्वेशन दा मीनिंग समझ रहे हो आंसर जिड़ा आपा दे रहे हो दा मीनिंग क्लियर आउट हो रहा है कि आपर repeat नहीं करना copy नहीं करने हैं गया आंसर जिड़े अपने क्यों कार्द रेच्चों बोल्ड रहा है आपा outline पहला आप बोक्स आपने को ले बोक्स में बारे क्वेशन दा सोर्स ने इंटर्टेंडमेंट दा सोर्स ने अपनु नॉलेज मिल दिया बोक्स पड़के दन अपा स्टार्ट की करना I am going to talk about a novel वोक दी जगा novel यूज करो उनने क्या recently that you read recently which I read two weeks ago which I read notes so long ago different set different type of things ने जिए आपा कैसा देया I read a novel जिए आपा एचे कहोर लाइन यूज कर सादेया I would like to talk about a novel which I read a couple of days ago a couple of months ago so वे राजे उन्हों स्टार्ट करना क्योंकि जए अपनी स्टार्टिंग ही बहुत ज्यादा एक्षेक्टिव होगी ना था एक्जामीर इंप्रेस हो जामें जी आपा प्रॉपर्ली एक्स्प्लेइड कर रहे हैं होने जी देखो फर्क समझेयो रजी एक साइड ते आपा कह रहे हैं I am going to talk about a book that I read recently क्यों खुआ देखो जी ना था प्रॉपर्फेक्शन स्ट्रक्चर भी हो गया पारफ्रेस भी करते हैं पर रीफ्रेस करती हैं जी एक्स्प्लेट वॉइंट कर वाग्या बुक्त नाम देखो जी एफिक्शन सी नौन-फिक्शन बुक्स दीगी ऑथर दा नाम देखो जी इसी बच्चे के पार्ट तू नू श्टार्ट के में करना गापां बहुत सारे बच्चे स्टार्टिंग लें तो स्टार्ट के एक्शन करो जी दो वेस्टून में दसने के रीप्रेस करो वुकेबलरी यादा यूज करो पार्ट तू हो टू स्टार्ट प्यों कर ओड़ अपना लैसंसी नेक्स्ट वीडियो से वेचरा तूसरी मिर्या वीडियो से लाइक शड़े जिरूर करें क्यों पता लगे कि मैं केस करा दोदिया तो डेली हो रेडि करके लेके हमां So for more videos, stay tuned. Thank you.